नमस्कार दोस्तों, एडवाइस किससे लें, सलाह किससे लेनी चाहिए, बढ़िया टॉपिक रहेगा, एंड तक जुड़ना। इंडिया में सलाह लेने की और देने की प्रथा है, आपको पता है, ठीक है। तो इसी टॉपिक पे लेयर्ड वीडियो है, गहरा है, मज़ा आएगा, सुनना ध्यान से। हम एडवाइस जब भी किसी से लेते हैं तो वो देने वाला कभी भी जो एडवाइस देगा वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से देता है। ये मैं फ्री की एडवाइस की बात कर रहा हूँ, और क्या करना चाहिए आपको वो भी बताऊँगा। कभी भी हमें कोई चीज़ खरीदनी है, जैसे हमें लेट से घर के अंदर वुडवर्क कराना है, ये तो भाई साहब कोई कारपेंटर बताओ, इंटीरियर डिज़ाइनर बताओ, नॉर्मल सी चीज़ है, तो वो बोलेगा हाँ यार मेरा किया था, अच्छा किया था। सबसे बड़ा कैच है कि एडवाइस किससे ले कि वो जो इंसान है उसके टेस्ट, उसका सोशल स्टेटस, उसका सोचने का तरीका बहुत कुछ आपसे मैच करे तो शायद इट मे वर्क. हो सकता है वो इंसान आपसे रईस है लेकिन महाकंजूस है, उसको क्वालिटी पे कोई लेना देना नहीं है, उसको सिर्फ पैसे बचाने हैं। जिसको पैसे बचाने हैं वो तो ऐसा ही कोई ना कोई सजेस्ट कर देगा, फिर आप, आपको पैसे नहीं बचाने थे, आपको काम अच्छा करना था। तो कभी भी जब भी ये चीज़ को हमेशा ख्याल रखना, when ever you approach somebody, आप कभी जाते हैं बच्चे का मैं किधर एडमिशन करा लूँ, तुम्हारे बच्चे का किधर हुआ, कैसे जाए, हर आदमी अपने हिसाब से सलाह दे रहा है। This is the message. क्योंकि अगर सलाह कोई अच्छी देने वाला हो, जिसको पूरी नॉलेज हो, उसको बोलेंगे कंसल्टेंट, और फिर वो एडवाइस नहीं होगी, वो consultation और प्रॉब्लम सॉल्विंग होगी, and it will come at a price. यही मैं बताना चाह रहा हूँ Middle Class को, which middle class is not ready to pay. क्यों कहते हैं यार बताने में क्या पैसे, यार बताने के क्या पैसे, दोस्त है, ऐसे ऐसी सलाह होगी फिर। क्योंकि जो प्रोफेशनल होगा वो आप वो दिन में 25 लोगों को अलग एडवाइस दे रहा है, उसका एक्सपीरियंस बैग है, वो आपके पेन पॉइंट्स को समझेगा, आपके बजट को समझेगा, आपकी लाइकिंग्स को समझेगा और उसके हिसाब से आपको सोल्यूशन बताएगा, एडवाइस नहीं देगा। Advice is a very superficial word कि भाई साहब मेरे को एडवाइस दे दो, थोड़ी सलाह लेनी है। सलाह नहीं है, सोल्यूशन ही है। सलाह में तो क्या होता है, वो आप इनपुट्स के लिए घूम रहे हो कि डिसीजन मैं करूँगा, नहीं हो पाता कई बार। When you have to reach an expert, वो आपको सोल्यूशन करके देगा। This is something which is very very common in west, consultation, consultancy जो बोलते हैं, and people make lot of money and they go. India, India में रिच तबके नहीं अभी तक एक्सपीरियंस किया है। The rich is not going to waste their time and energy. दो ही चीज़ें हैं आपके पास लिमिटेड, टाइम एंड एनर्जी। पैसा तो है ही है, पैसा पर वेस्ट हो जाए तो दोबारा आ जाएगा, लेकिन आप किसी चीज़ में आपने टाइम, एनर्जी और मान लो पैसा डल गया, अब उसमें से निकलना मुश्किल हो जाता है, sunk cost fallacy kick in कर जाती है।
ये सबसे बड़ी दिक्कत है। फिर आप उसको ज़बरदस्ती अच्छा मानना शुरू कर देते हो या बना वो करना शुरू करते हो, बट आपसे उसमें कितने भी पैसे खो दोगे, लेकिन उसकी प्लानिंग स्टेज पे जब आप जा रहे थे, आप खर्चा पानी नहीं करने को तैयार। Is the message for the middle class. Penny wise pound foolish is another कहावत which is applicable in this case. तो सलाह लेने कभी भी जाओ तो पहले तो उस इंसान से लो जिसने वो काम करे हैं और उस तरह करे हैं जैसे आप करना चाहते हो। जस्ट because किसी ने शॉर्टकट्स लेके करे हैं, तुक्के से करे हैं या घिस घिस के करे हैं या बहुत टाइम वेस्ट करके बने हैं और आप अब उससे सलाह लोगे और वो वही सलाह देगा तो उसमें आपका बहुत टाइम वेस्ट होगा। Maybe another person, maybe better person जिसने खर्चा पानी करके टाइम बचा के एनर्जी बचा के उस सोल्यूशन को जल्दी सॉल्व कर लिया और आपकी ऐसी तैसी नहीं हुई। Because शायद जिससे आप सलाह ले रहे हो उसका टाइम की कमी नहीं है, वो खड़े होके अपना वुडवर्क और काम करा सकता है, खड़े होके पेंट करा सकता है, खुद जाके पंखे लेके आ सकता है। पर अगर आपके पास ये सब करने का वेयर विदॉल और टाइम नहीं है तो you will require some better solution, more professional. Yes, it will come at a cost, but then the quality is better, then your time is also saved and आपकी हेडेक बाद में नहीं होती, वारंटी गारंटी वगैरह मिलती। ये मैं कंजम्पशन की चीज़ों पे बता रहा हूँ। सलाह तो आपको करियर की भी दे, दी जा सकती है। करियर के ऊपर भी मैं बहुत अच्छे से मैंने एक सीरीज स्टार्ट करी है, आप वो लोग देखना, अभी उसमें कुछ कुछ प्रोफेशंस के बारे में बताया हूँ और आगे भी उन चीज़ों को बताऊँगा। तो ये वाला चीज़ कैसे लगी? नेवर टेक ए सलाह from somebody who does not, who has done nothing. किसी ने करके फेल हुआ है is a good person to take some advice. उसने किया, भाई मैंने किया, मेरे से नहीं हुआ, और ये चार तरीके हैं चीज़ नहीं करने के, सही कैसे होगा मुझे नहीं पता, बट तू ये गलती मत करना। This is a better person than some person जो वैसी जिसने कुछ वो चीज़ करी नहीं है और उसको एक्सपीरियंस में ही नहीं है and he is giving that सलाह। So I hope you get the larger message. कैसा लगा वीडियो बताना, शेयर करना। Thank you very much.